पैटर्न्स। पैटर्न्स क्या होते हैं? हमने अपने आसपास कई तरह के पैटर्न्स देखे होंगे, जैसे कि दुपट्टे में भी पैटर्न होता है, दुपट्टे के बॉर्डर में भी पैटर्न होता है और लहरिया दुपट्टा भी होता है जिसमें वेव्स जैसे पैटर्न होता है। ऐसे ही बंदेज का दुपट्टा भी होता है। हमने अपने घर में भी कई पैटर्न्स देखे होंगे, जैसे कि खिड़कियों की ग्रिलों पे पैटर्न होते हैं। आज हम वैसे ही कुछ पैटर्न्स बनाएंगे। यहाँ पे मैंने एक स्पॉन्ज ले लिया है और अब मैं इसके एक तरफ पेंट लगाऊंगी और पैटर्न्स बनाऊंगी। देखिए, मैंने इसके एक तरफ पेंट लगा लिया है। अब मैं इसको यहाँ पे छापूंगी। ये देखिए, एक सीधा करा मैंने, इसके बाद मैं इसको घुमा दूंगी 180 डिग्री पे और इसको एक उल्टा लगाऊंगी। तो ये सीधा उल्टे का पैटर्न देखा। अब वापस से एक सीधा, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा और फिर एक उल्टा। तो आप ये देख सकते हैं कैसा पैटर्न बना, सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा। तो ये एक क्या है, पैटर्न है। अब हम एक और पैटर्न देखेंगे जो कि होगा एक सीधा, फिर एक आएगा वन फोर्थ टर्न। अब इसको ऐसे इतना घुमाना है बस, ऐसा, फिर एक और टर्न इतना ही ऐसा, फिर एक और वन फोर्थ टर्न ऐसा, और फिर एक वापस सीधा टर्न। तो आप ये पैटर्न देख रहे हैं, एक सीधा, फिर वन फोर्थ टर्न, फिर वन फोर्थ टर्न, तब उल्टा हुआ, तीसरे में जाके उल्टा हुआ, यहाँ पे दूसरे में उल्टा हुआ था, यहाँ पे तीसरे में उल्टा हुआ, फिर एक और वन फोर्थ टर्न और फिर वापस वन फोर्थ टर्न। तो ये वापस से पहले वाला पैटर्न आ गया। तो ऐसे ही आप अपनी N C E R T class 5 book में जो एक्सरसाइज गिवन है चैप्टर 7 पैटर्न्स में, वो आप कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।